Hello friends, welcome to my channel. देखिए आज हम इस प्रकार का ये प्यारा सा doormat बनाएँगे। देखिए इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स हम आज इस doormat को बनाएँगे। आप चाहें इसमें कितने भी फंदे डाल सकते हैं। ये है एक एक फंदा मैंने इस कली में घटाया है, तो आप जितने फंदे चाहें उतने इसमें डाल सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स इसमें मेरे बीस फंदा हैं, तो आपको अगर इससे बड़ा बनाना है, देखिए आप देख लीजिए, अगर इससे बड़ा बनाना है तो आप फंदा ज़्यादा डालें, अगर छोटा बनाना है तो फंदों को कम डालें। और ये वाली जो कली है इसमें मैंने सोलह फंदे डाले हैं, तो आप अगर छोटा बना रहे हैं तो फंदों को कम कर लें, और अगर बड़ा बना रहे हैं तो फंदों को और ज़्यादा डालें इसमें। तो चलिए फ्रेंड्स हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए प्यारा सा doormat. तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इसमें फंदे, मैं आपको फंदे डालना बता देती हूँ। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए इस प्रकार से ये, और ये देखिए ये इस प्रकार से फंदों को डालेंगे। ये देखिए आप, ये इस प्रकार से देखिए, ये ये देखिए इस प्रकार से। तो देखिए फ्रेंड्स हमें फंदों को बिल्कुल इसी मेथड से डालना है। देखिए मैंने डाले हैं, बिल्कुल ऐसे ही फंदों को डालें आप। देखिए मैंने आठ नंबर की सिलाई में इन फंदों को डाला है। आप चाहें तो आठ, सात, छः, पाँच, चारों में से किसी भी नंबर की सिलाई से इसे बना सकते हैं। तो देखिए मैं फंदों को कंप्लीट डाल लेती हूँ पहले। तो ये देखिए मैंने इसमें फंदों को बिल्कुल कंप्लीट डाल लिया है। ये देखिए बीस फंदे मैंने डाले हैं इसमें। अब चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, ये देखिए इस प्रकार से पहली सिलाई हमारी बिल्कुल सिंपल निकलेगी जैसी हम बनाते हैं ना, फंदों को कुछ भी नहीं करेंगे हम। फंदों को हमने डाल लिया बीस फंदे। उसके बाद हम ये पहली लाइन बना रहे हैं बिल्कुल सिंपल मेथड से। ये देखिए तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें अब ये जो एंड वाला फंदा है इसे हम क्या करेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे और ये जो हमारा जो कपड़ा है इसको हम दूसरी साइड कर लेंगे, इसे ऐसा ही छोड़ देंगे। अब ये देखिए दूसरी साइड हमने इसमें कपड़े को कर लिया। तो ये देखिए इस प्रकार से फिर से हम बुनेंगे। एक फंदा हमने छोड़ दिया है फ्रेंड्स, इसमें हमें हर सिलाई में एक एक फंदे को छोड़ना है। देखिए एक फंदा छोड़ दिया, ऐसे ही हम दूसरी बार लेकर आएँगे तो दूसरा फंदा छोड़ेंगे, फिर तीन, फिर चार, इस प्रकार से हमारे जो बीस फंदे हैं वो पूरे ऐसे ही हमें छोड़ने हैं। तो ये देखिए ये वाली लाइन हम बनाते हैं पहले। ये देखिए इस प्रकार से इस लाइन को हम कंप्लीट करेंगे। तो ये लाइन हम कंप्लीट कर लेते हैं फ्रेंड्स। कंप्लीट करने के बाद अब हम क्या कर रहे हैं, दूसरी लाइन बना रहे हैं। ये देखिए इस प्रकार से। इसमें फ्रेंड्स हमें और कुछ नहीं, एक ही साइड फंदों को छोड़ना है, एक एक करके फंदे छोड़ने हैं। तो देखिए वो वाली लाइन हम बना रहे हैं अब। देखिए अब एक फंदा हमने पहले छोड़ा था, अब एक फंदा और छोड़ देंगे और कपड़े को दूसरी साइड ला के फिर से बन, बनाएँगे इसे। ये देखिए इस प्रकार से हमारी ये लाइन जा रही है। ये देखिए और एंड वाला फंदा फ्रेंड्स मैं हमेशा इसमें उतारती ही हूँ और दूसरी साइड से बुनती हूँ, तो उससे क्या है यहाँ पर डिज़ाइन बनती है। ये देखिए इस प्रकार की, तो फिनिशिंग अच्छी लगती है, इसलिए मैं हमेशा ऐसा ही करती हूँ इसमें। ये देखिए अब हमने दो फंदों घटा दिए। अब हम क्या करेंगे, तीसरा फंदा जो होगा वो घटाएंगे। यहाँ पर दो फंदे तो हमने कम कर दिए हैं। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से हमें क्या करना है, धीरे धीरे करके जो बीस फंदा हमने डाले हैं तो बीस फंदा पूरे हम ऐसे ही एक एक करके छोड़ देंगे एक साइड से, तो हमारी एक कली जो है वो बनकर इस प्रकार से कंप्लीट हो जाएगी। जब हम धीरे धीरे करके फंदों को छोड़ देंगे तो हमारी एक कली जो होगी वो बिल्कुल कंप्लीट होगी। और फिर उसके बाद में अगर आप चाहें तो एक ही कलर से ये पूरा जो राउंड है वो बना सकते हैं, और अगर आप चाहें तो इसमें दो कलर भी यूज़ कर सकते हैं। दो कलर या फिर मल्टी कलर में आप बनाना चाहें, जैसे भी आप इसे कंप्लीट करना चाहें फ्रेंड्स कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो गई है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर पहले दो फंदा छोड़े थे, अब तीन फंदे छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से इसे हम कंप्लीट कर लेते हैं पूरा, एक एक फंदे को छोड़ के यहाँ पर आ जाएंगे, बीस फंदा कंप्लीट छोड़ देंगे। उसके बाद फिर आपको बताते हैं आगे हम क्या करेंगे। अब यहाँ से हम दूसरे कलर को इसमें जोड़ेंगे। तो ये देखिए कैसे जोड़ते हैं वो आपको बताती हूँ मैं। तो ये देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसे तिरछा काट लिया है मैंने, देखिए देख सकते हैं आप। और ये वाला भी तिरछा काट लिया है, इसको इसके अंदर इस प्रकार से डाल के ये देखिए इस प्रकार से इसे डालेंगे हम। ये ये देखिए फिर ये तो ये वाली जो लाइन है अब हमें पूरी इस कलर से बुननी है। हमें एंड तक जाना है, एक भी फंदा नहीं छोड़ना है। एंड तक इसे पूरी कंप्लीट बुनेंगे हम। ये देखिए इस प्रकार से एक एक करके फंदों को लेंगे और पूरी इसे कंप्लीट बुनेंगे। ये देखिए आप इसी प्रकार से बिल्कुल इसे बुनकर कंप्लीट करना है हमें। एक एक फंदा देखिए जो हमने लिया था उसे अब बुन रहे हैं एक साथ सारे फंदों को। तो यहाँ से फ्रेंड्स हमारी दूसरी जो कली है वो स्टार्ट हो रही है। इसमें भी हमें क्या करना है, एक एक करके फंदों को छोड़ना है। ये देखिए इस प्रकार से हम बनाएंगे, उसके बाद फंदों को छोड़ेंगे। इस लाइन में हमें कुछ नहीं करना है, जितने भी फंदे हैं पूरे हमें बुनने हैं, इसमें फंदा नहीं छोड़ेंगे हम। तो ये देखिए यहाँ पर ये देखिए और ये ये देखिए इस प्रकार से एक लाइन हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम यहाँ से दूसरी लाइन को बनाएंगे। ये देखिए ये वाली लाइन जो हमारी है वो बनाएंगे अब हम। तो ये वाली भी हमारी बिल्कुल ऐसे ही बुनी जाएगी, इसमें भी हमें कुछ नहीं करना है, ना फंदे छोड़ने हैं, कुछ भी नहीं, बिल्कुल ऐसे ही सिंपल मेथड से बनाएंगे। ये देखिए जैसा कि हम बना रहे हैं इस प्रकार से इसे बनाएंगे पूरी। फिर इसके बाद से हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये लाइन जब हम कंप्लीट कर लेंगे तो नेक्स्ट लाइन से हमें क्या करना है, इसमें एक एक करके फंदों को छोड़ेंगे। जैसे हमने इस कली में छोड़ा था एक एक फंदा, बिल्कुल वैसे ही फंदों को छोड़ेंगे। और फ्रेंड्स इसी प्रकार से हमें इसे पूरा कंप्लीट करना है, यानी हम एक एक करके कर, फिर से फंदों को छोड़ते जाएंगे। तो जब हमारे बीस फंदे पूरे हो जाएं फिर से हम दूसरा कलर लगा देंगे इसमें। तो इस प्रकार से इसे हमें बनाकर कंप्लीट करना है। तो ये देखिए ये वाली भी लाइन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए इस प्रकार से इस लाइन को भी हमने कंप्लीट कर लिया है बिल्कुल। ये देखिए ये, और जो एंड वाला फंदा है उसको मैं क्या करती हूँ, जैसे वो एक साइड से उतारती हूँ दूसरी साइड से बुनती हूँ, वैसे ही कर लेंगे। तो ये यहाँ पर इस प्रकार से ये देखिए। अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे इसमें, अब ये जो लाइन हमारी जाएगी उसमें हमें क्या करना है, एक फंदे को छोड़ देंगे, फिर दूसरी बार आएंगे इधर से बुन कर ले जाएंगे, फिर आएंगे फिर एक फंदे को छोड़ देंगे, ऐसे करके हमें बीस फंदों को छोड़ना है। तो इस प्रकार से ये हमारा जो राउंड शेप में है वो बनाकर हम इसे बिल्कुल कंप्लीट करेंगे। इतना कंप्लीट करने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ आगे हम क्या करेंगे।
कर लिया है। देखिए मेरी इसमें आठ कली बनकर कंप्लीट हुई हैं। और देखिए ये वाला पार्ट है, हम इसे भी बनाएंगे। देखिए इस प्रकार का इसे भी हम बनाएंगे और ऐसे हमें चार पार्ट बनाने हैं। ये देखिए इस प्रकार के चार पार्ट बनाने हैं हमें। अब इतना कंप्लीट करने के बाद फिर देखिए हमें इसमें क्या करना है, जैसा मैंने ये बना रखा है इसमें, ये देखिए ये अब हम बनाएंगे। ये वाले जो हमें हमें बाद में सिलने हैं, इसको बनाकर हमने कंप्लीट कर लिया है, बाद में सिलेंगे। पहले जो ये हैं चार हैं इसमें, देखिए एक दो तीन और ये चार, चार पार्ट हैं। इन्हें हम बनाकर कंप्लीट करेंगे, उसके बाद इसे सिलेंगे। तो ये कैसे बनाना है वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए ये वाला जो है हमारा, इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले देखिए एक दो और तीन, तीन को छोड़कर ये जो चौथी सिलाई है यहाँ से हमें फंदों को उठाना है। तो देखिए फंदों को हम कैसे उठाएंगे वो आपको बताती हूँ मैं। इस साइड से उठाएं या इस साइड से, जिस साइड से आप कंफर्ट हो उस साइड से उठा सकते हैं फंदों को। तो ये देखिए मैं यहाँ से तीन को छोड़कर एक दो और तीन, तीसरे पर फंदे को उठाऊंगी। तो ये देखिए ये कपड़ा ले लिया मैंने।
ये देखिए यहाँ से आप जिस साइड से कंफर्ट हो, जिस जैसे आपका को, कोई जिस आप हाथ का ज़्यादा यूज़ करते हो उस हिसाब से इसे आप बना सकते हैं। जैसे देखिए मैं इस हाथ से इसे कर रही हूँ। तो ये देखिए पहला फंदा हमारा, ये देखिए इससे अगर थोड़ी सी हमें प्रॉब्लम हो सकती है फ्रेंड्स, आप यहाँ पर क्रोशिया का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए क्रोशिया से आपको बताती हूँ। ये देखिए इस प्रकार से ये मैंने निकाल दिया पहला फंदा। आप सिलाई से भी निकालें तो भी इसी प्रकार से निकालें। ये देखिए दूसरा, सिलाई को इसमें डालकर और फंदे को निकाल लें। ये देखिए मैंने क्रोशिया से निकाला है, सिलाई से भी आपको बता देती हूँ एक बार। ये देखिए इस वाले को बिल्कुल टाइट रख के और ये देखिए ये निकल गया इस प्रकार से। फिर उससे नेक्स्ट वाले में क्रोशिया से फ्रेंड्स थोड़े ये अगर आपके पास क्रोशिया है और आप उसका यूज़ करते हैं तो आप ये क्रोशिया से ही करें, क्रोशिया से थोड़ा जल्दी हो जाएगा। सिलाई से थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है तो आप क्रोशिया का यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो देखिए इस प्रकार से फंदों को उठा रही हूँ मैं। आपको सिलाई से भी मैंने उठाना बता दिया। अब मैं इसे क्रोशिया से ही उठाती हूँ, थोड़ा जल्दी हो जाएगा इस। ये देखिए आप क्रोशिया की हेल्प से करेंगे तो ये जल्दी उठ जाएंगे फंदे इस प्रकार से। देखिए क्रोशिया को इसमें डाला और पकड़कर ऐसे निकाल लिया। क्रोशिया से बहुत इजीली ये हो जाएंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं इस प्रकार से इन फंदों को हमें उठाना है। ये देखिए तो फ्रेंड्स मैं इसे ऐसे ही उठाकर इसे हमें कहाँ तक उठाने हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। ऐसे ही फंदे उठाएंगे, आपको एक बार और समझा देती हूँ क्रोशिया से कैसे उठाने हैं। ये देखिए इस प्रकार से क्रोशिया के ये जो इस साइड वाले, हमारी साइड वाला जो फंदा है ये, इसमें इस प्रकार से क्रोशिया को डाल के और ये निकाल लेना है। फिर उससे नेक्स्ट वाले में ये देखिए क्रोशिया को ये डाल दिया और ये देखिए निकाल लिया मैंने। साथ के साथ इन फंदों को जैसे आप निकाल रहे हैं उनको क्या करें, इसमें डालते हुए जाएं। ये देखिए फिर उससे नेक्स्ट वाली में। तो फ्रेंड्स हमें इसे ऐसे ही कंप्लीट करना है, आपको समझ में भी आ गया होगा। और कहाँ तक करना है वो बता देती हूँ। ये वाली पूरी कली और ये दो कली में ये एक डिज़ाइन बनकर कंप्लीट होगी। तो यहाँ पर एक, दो और तीन, तीन छोड़ देने हैं, यानी चौथे तक हमें इसे बनाना है। इस साइड से बनाकर लाएंगे, एक दो तीन, तीन छोड़ देंगे, यहाँ तक कंप्लीट करना है। तो इतना मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने इस प्रकार से फंदों को उठा लिया है। मैंने आपको बताया था तीन फंदे हमें इधर छोड़ने हैं, तीन ही फंदे मैंने इस साइड छोड़े हैं। अब देखिए इतना हमने कर लिया। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, देखिए आपको बताती हूँ। इतना करने के बाद अब इसको इस प्रकार से पलट लेंगे और जैसे हम उल्टी सिलाई बनाते हैं बिल्कुल सिंपल वैसे ही इसे बनाएंगे। इतने फंदे भर लिए हैं हमने। उसके बाद फ्रेंड्स इन्हें काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको बता दिया, बस साइड से हमें तीन तीन फंदों को छोड़ देना है। ये देखिए और ऐसे ही इसे बनाना है हमें।
ये देखिए हमारी ये जो लाइन है ऐसे ही हमें बनानी है। तो फ्रेंड्स इसे मैं बनाकर कंप्लीट करती हूँ, फिर आपको बताती हूँ आगे से हमें फिर इसमें क्या करना है। तो देखिए एक लाइन हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है, अब हमारी दूसरी लाइन बनेगी इसमें। तो देखिए दूसरी लाइन बनेगी, उसमें क्या करेंगे वो आपको बताऊंगी मैं। तो देखिए इसे हमने यहाँ तक बना के कंप्लीट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए ये हमारा बीच है इन दोनों का, इस फंदे पर। तो यहाँ पर क्या करना है उसे आप एक बार ध्यान से समझ लें। यहाँ पर दोनों फंदों के, दोनों ये हमारी जो कली है उनके बीच का ये देखिए फंदा है यहाँ पर। और देखिए हमें यहाँ क्या करना है, मैंने आपको बताया था हम बीच में आ जाए, वहाँ पर तीन फंदों को एक साथ घटाना है, तीन फंदों का हमें यहाँ पर एक करना है। तो ये देखिए ये तीन फंदों का एक कर दिया मैंने, यानी दो फंदे हमारे घट गए। हर सिलाई में हमें दो दो फंदों को घटाना है। इसमें तीन को एक साथ लेंगे तो दो फंदे घट जाएंगे और फिर पूरी लाइन ऐसे ही बनेगी। और ये वाला जो लास्ट का फंदा है इसे हम उतारेंगे, ये देखिए ऐसे। अब पीछे की साइड से फ्रेंड्स हमें कुछ भी नहीं करना है। पीछे की साइड से हमें जैसा ये सिंपल है बिल्कुल वैसा ही बुन देना है, ना फंदे घटाने बढ़ाने कुछ भी नहीं, बिल्कुल ऐसे ही इसे बुनकर कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर आगे से आपको बताती हूँ क्या करेंगे।
ये वाली लाइन भी
कंप्लीट कर लिए। अब हम आगे की साइड से फिर क्या करेंगे, तीन फंदों का एक करेंगे। ये देखिए अब देखिए फिर से यहीं पर हम क्या करेंगे, जो फंदा हमारा घट चुका है उस एक इस साइड से लेंगे, एक इस साइड से लेंगे। तो ये देखिए तीन ले लिए हमने एक साथ और फिर से तीन का एक करेंगे। तो ये देखिए तीन का एक हो गया हमारा। और लास्ट वाला फंदा फिर से उतार के दूसरी साइड से बुनेंगे। तो ये वाली जो लाइन है वो भी हमें ऐसे ही बनानी है, बिल्कुल सिंपल। तो इसे मैं बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए हम आ गए फिर से आगे की साइड में। अब हम क्या करेंगे, इस साइड आकर भी फिर से क्या करेंगे, एक फंदे को और घटाएंगे। सॉरी फ्रेंड्स, दो फंदों को, जैसे कि हम तीन का एक कर रहे हैं वैसे ही करेंगे यहाँ भी। फिर से हम क्या करेंगे, तीन का एक कर देंगे। ये ध्यान रखेंगे हम जो बीच वाला फंदा जो हम एक घटा कर लेकर आते हैं, एक इस साइड से फंदा लेना है और एक इस साइड से, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो ये देखिए एक और कम हो गया और फिर से ये देखिए और पीछे की साइड से फिर ऐसे ही बनेगी बिल्कुल जैसे हम बनाते हैं सिंपल। अब फ्रेंड्स हमें क्या करना है, देखिए जैसे मैं ये फंदों को घटा रही हूँ बिल्कुल ऐसे ही जितने भी ये फंदे हैं वो सारे घट जाएंगे और एंड में आकर हमारे तीस फंदे हैं, इसलिए दो फंदे बचेंगे। अगर इकतीस होते तो एक फंदा बचता। तो आप जितने फंदे हैं अगर दो के मल्टीपल से हैं तो दो ही फंदे बचेंगे और अगर दो के मल्टीपल से नहीं है तो एंड में जाकर एक फंदा बचेगा। तो वहाँ तक मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ फिर कि ये कैसी बनी हुई है। पूरी कंप्लीट करने के बाद बिल्कुल इसी मेथड से इसे हमें पूरा कंप्लीट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स इसकी एक कली जो है मैंने इस प्रकार से बनाकर कंप्लीट कर ली है। देखिए इसमें एक इस साइड, एक इस साइड और एक इस साइड, चार कली बनेगी। उनमें से एक मैंने बना ली है, आपको बताया था उसी मेथड से। और एंड में यहाँ आकर हमें क्या कर देना है, कपड़े को कट करने के बाद ये देखिए ये जो हमारा फंदा है उसमें से इस प्रकार से इसे निकाल देंगे और इस कपड़े को कट कर देंगे। तो इस प्रकार से देखिए ये मैंने कंप्लीट कर लिया है एक। ऐसे ही तीन और बनाऊंगी, उतना कंप्लीट करने के बाद फिर आपको बताती हूँ आगे इसे हमें सिलना कैसे है इतना करने के बाद।
देखिए फ्रेंड जो हमें ऊपर की मैंने आपको बताया था कली जिसमें हमें सोलह फंदे डालने हैं, तो ये देखिए उसे भी हम बनाते हैं कैसे बनाएंगे। फंदे मैंने डाल लिए हैं सोलह, आपको जो मेथड बताया था बिल्कुल उसी मेथड से फंदे डालेंगे इसमें भी। तो ये देखिए इस लाइन को भी हमें बिल्कुल ऐसे ही बनाना है सिंपल। ये देखिए तो देखिए फ्रेंड्स हमने एक लाइन जो हमारी है उसे कंप्लीट कर लिया। अब ये देखिए दूसरी लाइन बना रहे हैं हम बिल्कुल इसी प्रकार से, ये भी बिल्कुल सिंपल बनेगी। देखिए इस प्रकार से इसमें भी हमें कुछ नहीं करना है। अब हम इसमें आगे जो लाइन आएगी उसमें हमें क्या करना है, दो दो करके फंदों को छोड़ना है। यानी हर लाइन में हमें, उसमें हम एक एक फंदा छोड़ रहे थे लेकिन इसमें हमें दो दो फंदे छोड़ने हैं। तो ये देखिए ये वाली लाइन हमारी इस प्रकार से कंप्लीट हो गई है बिल्कुल। और जो एंड वाला फंदा है वो तो मैं हमेशा उतारती हूँ फ्रेंड्स, तो इसमें भी उतारूंगी। ये देखिए उतार दिया मैंने। अब इस साइड से हम क्या करेंगे, इसे बनाएंगे। ये देखिए तो ये इस प्रकार से दो दो करके फंदे कम होंगे इसमें।
तो ये देखिए दो फंदे आ गए हमारे। अब इनको छोड़ देंगे हम इस साइड से, फिर से ये वाली लाइन कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस प्रकार से। अब इस साइड आ गए फिर से, इस साइड आकर फिर हम ऐसा ही करेंगे। देखिए दो फंदा हमने छोड़ दिए, अब दो फंदा और छोड़ेंगे इस साइड से। ये देखिए, ये देखिए दो पहले छोड़े, दो और छोड़ देंगे। ये देखिए तो फ्रेंड्स अब इसमें हमें क्या करना है, ऐसे ही देखिए चार फंदे मैंने छोड़ दिए हैं, फिर छः, फिर आठ, फिर दस, फिर बारह, फिर चौदह, फिर सोलह, इस प्रकार से हमें दो दो करके फंदों को छोड़ना है। तो पूरे फंदे मैं ये छोड़ लेती हूँ, उसके बाद फिर आपको बताती हूँ आगे हम क्या करेंगे।
जोड़ देंगे। ये देखिए आप चाहें तो पूरे कंप्लीट करके भी जोड़ें, और मैं यहाँ पर ही इसे जोड़ रही हूँ। तो देखिए हम इस प्रकार से इसे जोड़ देंगे हम। ये देखिए ये एक और ये दो, दो फंदों को बुन लेंगे इससे। फिर अब हम क्या करेंगे, दूसरी साइड आएंगे कपड़े को, दो फंदे और छोड़ दिए हमने, और अब हम इस साइड आ गए हैं। अब देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, एक फंदे को तो बुनेंगे और कपड़े को आगे ले लेंगे। तो ये देखिए दूसरा जो हमारा कलर है अब यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा बिल्कुल। इसको हम स्टार्ट कर दिया है हमने, ये देखिए। तो एक कली हमारी बन गई है, अब ये दूसरी कली बन रही है यहाँ पर। तो ये देखिए इस प्रकार से इसे हम बनाएंगे। ये देखिए इस प्रकार से इसे हमें कंप्लीट करना है।
और फ्रेंड्स ये वाली जो है हमें, ये हम बना रहे हैं, ये हमें कंप्लीट नहीं करनी है। इसमें हम छः कली बनाएंगे सिर्फ, पूरा हमें राउंड शेप में इसे नहीं लेना है, सिर्फ छः कली बनाकर इसे कंप्लीट करेंगे। ये देखिए मैं एक बार कंप्लीट कर लूँगी, फिर आपको बता भी दूँगी कितनी कली बनी है मेरी। आप तब देख लेना है इसमें कितनी कली हम बनाएंगे। ये देखिए अगर आप छः कली में आपका ये सही से नहीं बैठता है तो आप सात कली भी इसमें बना सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से ये हमारी एक लाइन कंप्लीट हुई है जिसमें हमने फंदों को कुछ भी नहीं किया है, ना घटाया है ना बढ़ाया है, जैसे फंदे थे वैसे ही रहने दिए हैं। ये देखिए ये देखिए ये वाली लाइन भी हमारी कंप्लीट हो गई है। ये देखिए अब फ्रेंड्स हमें यहाँ से अब क्या करना है, दो दो फंदों को हम फिर से छोड़ने लगेंगे। जैसे हमने नीचे में छोड़े थे बिल्कुल वैसे ही दो दो फंदों को फिर से छोड़ेंगे। उसके बाद ये कली दो दो करके फंदे छूट जाएंगे तो कंप्लीट हो जाएगी। फिर तीसरी कली इस प्रकार से इसे हमें कंप्लीट करना है। तो इतना कंप्लीट करने के बाद फिर आपको बताते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था इसी प्रकार से एक कली बनाई थी, तो इसी प्रकार से ये पूरी कंप्लीट कर लेनी है। देखिए मैंने इसे कंप्लीट कर लिया। ऐसे ही हमें इसमें चार पार्ट बनाने हैं। ये देखिए चार पार्ट मैंने बनाकर कंप्लीट कर लिए हैं और इनको इसमें doormat में जोड़ना है। तो चार पार्ट बिल्कुल कंप्लीट है। तो चलिए इसे आगे मैं बताती हूँ क्या करना है। तो ये देखिए इसकी चार कली मैंने इस प्रकार से बनाकर बिल्कुल कंप्लीट कर ली है। देखिए आप देख सकते हैं, ये देखिए तीन और ये चार। अब हम क्या करेंगे, मैंने आपको ये बनाना बताया है, ऐसे ही चार बनाने हैं। तो उसको यहाँ पर देखिए इस प्रकार से रखकर इस ऐसे जोड़कर सिल देंगे। ये देखिए यहाँ से इसे सिलेंगे और पूरा यहाँ तक सिलकर कंप्लीट कर लेंगे। एक इस साइड, एक ऐसे ही हमें इस साइड सिलनी है और एक इस साइड सिलनी है। ये देखिए यहाँ पर, और एक ये तीन हो गई हमारी, तो चौथी ये इस साइड पे हमें सिलकर कंप्लीट करनी है। देखिए आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमें इसको बिल्कुल कंप्लीट करना है। ऐसे ही आप इसे सिल लें। ये देखिए तो मैं इसे सिलकर कंप्लीट करती हूँ। ये इस प्रकार से हमारा सिलकर बिल्कुल कंप्लीट है। ये देखिए ये उस वाले doormat को भी ऐसे ही सिलना है। ये मैंने एक सिलकर तैयार किया हुआ है, आप देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे ही इसे हमें सिलना है। ये देखिए तो फ्रेंड्स आपको ये doormat कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर कुछ समझ में नहीं आया तो भी आप कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन के साथ इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.